Hello everyone, welcome. Now we will study the subject dark room of DRT part first. जैसा कि आपको पहले से पता है कि डार्क रूम में हमारा टॉपिक चल रहा था IMAGE QUALITY. इसी टॉपिक को आज हम फिर से आगे की तरफ कंटिन्यू करेंगे। और एक और बात, ये आज का IMAGE QUALITY का हमारा लास्ट लेक्चर होगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम नए टॉपिक्स के बारे में डिस्कस करेंगे। दैट मीन्स कि IMAGE QUALITY आज हमारी ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। IMAGE QUALITY की बहुत सारी चीज़ों के बारे में या फिर बहुत सारे सब टॉपिक्स के बारे में लास्ट लेक्चर्स के अंदर, यानी कि पीछे के जो अपने जो लेक्चर्स थे उनमें हमने अच्छे से डिटेल्स में बहुत सारे टॉपिक्स डिस्कस किए, ठीक है। इनका इंट्रोडक्शन फॉर एग्जांपल और फिर ऐसे फैक्टर्स जो IMAGE QUALITY को इन्फ्लुएंस करते हो, दैट मीन्स अफेक्ट करते हो या फिर प्रभावित करते हो, उन फैक्टर्स के बारे में भी हमने डिटेल के अंदर पढ़ा था। उसके बाद में कुछ लो के बारे में, कुछ लो फेल हो रहे थे उनके बारे में, कुछ रेडियोग्राफिक साइंस वगैरह के बारे में, मतलब बहुत सारे टॉपिक्स के बारे में हमने डिस्कस किया था। आज के हमारे लास्ट दो टॉपिक बचते हैं इसके अंदर छोटे-छोटे, जिनको हम आज डिस्कस करेंगे। Then after we will complete this topic, ठीक है। उससे पहले आगे के टॉपिक स्टार्ट करने से पहले वही अपना जो रूटीन होता है, एक बार पीछे के टॉपिक का शॉर्ट रिवीजन हम कर लेते हैं ताकि आगे के टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। जैसा कि हमने IMAGE QUALITY के अंदर IMAGE QUALITY इंट्रोडक्शन और फैक्टर्स के बारे में पढ़ा था, उनके बारे में हम आज डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि बिकॉज हमने पीछे के कुछ लेक्चर्स के बारे में तीन या चार बार उनके ऊपर डिस्कस कर लिया है, ठीक है। हम केवल आज बात करेंगे लास्ट लेक्चर की, जो हमारा लास्ट लेक्चर था उसमें हमने क्या पढ़ा था, केवल उसकी, ठीक है। लास्ट लेक्चर में हमने मेनली दो टॉपिक पढ़े थे, ठीक है। एक था आपका रेसिप्रोसिटी फेलियर और दूसरा था सेंसिटोमेट्री, ठीक है। सबसे पहले मैं एक बार रेसिप्रोसिटी फेलियर को दोबारा से एक बार डिस्कस कर सकता हूँ, ठीक है। रेसिप्रोसिटी फेलियर पढ़ने से पहले हमें एक बार दोबारा से किसको समझना होगा, रेसिप्रोसिटी लॉ को, ठीक है। तो सबसे पहले हम रेसिप्रोसिटी लॉ को समझेंगे, देन हम समझेंगे कि रेसिप्रोसिटी फेलियर क्या होता है, और फिर देन हम समझेंगे सेंसिटोमेट्री क्या होता है। ये तीनों टॉपिक समझने के बाद हम आगे के जो नए टॉपिक्स हैं वो अपने स्टार्ट करेंगे, ठीक है। रेसिप्रोसिटी लॉ हमें यह बताता है कि आपकी जो रेडियोग्राफिक एक्सरे फिल्म होती है उसके ऊपर जो डेंसिटी प्रोड्यूस हो रही है वो डायरेक्टली डिपेंड करती है टोटल एक्सपोजर के। और इसके लिए रेसिप्रोसिटी लॉ ने एक इक्वेशन भी दी थी जो हमने कल अच्छे से डिस्कस की थी, E is equal to I into T. E यहाँ पे अपना एक्सपोजर था, आई यहाँ पे इंटेंसिटी थी और टी यहाँ पे एक्सपोजर टाइम था, ठीक है। रेसिप्रोसिटी लॉ की अगर अपन सिंपल सी बात करें तो रेसिप्रोसिटी लॉ हमें यह बताता है कि फॉर एग्जांपल दो आपकी एक्सरे फिल्म है, ठीक है, आप अगर दोनों को एक्सपोजर अगर सेम देते हो तो आपकी डेंसिटी वहाँ पे सेम प्रोड्यूस होगी, चाहे उनकी इंटेंस जो आप एक्सपोजर दे रहे हो उस रेडिएशन बीम की इंटेंसिटी अलग-अलग हो सकती है या फिर उनका जो एक्सपोजर टाइम था वो भी अलग-अलग हो सकता है। बस बात इतनी है कि जो टोटल एक्सपोजर है वो अगर सेम होगा तो डेंसिटी वहाँ पे सेम प्रोड्यूस होगी। ये कौन बता रहा है? रेसिप्रोसिटी लॉ बता रहा है, जो आगे चल के फेल हो गया था। Because ये आपको भी पता है, आपने भी ये चीज़ें पढ़ रखी हैं कि एक्सपोजर टाइम होता है उससे भी डेंसिटी क्या होती है, इफेक्ट होती है, और इंटेंसिटी से भी क्या होती है, डेंसिटी इफेक्ट होती है। इसका मतलब रेसिप्रोसिटी लॉ क्या होता है यहाँ पे, फेल होता है, ठीक है। अब रेसिप्रोसिटी फेल्योर क्या बोलता है? रेसिप्रोसिटी फेल्योर यही बोलता है कि जो आपका रेसिप्रोसिटी लॉ था वो करेक्ट नहीं है। रेसिप्रोसिटी लॉ करेक्ट कैसे नहीं है? Because ये आपको पता है कि जो इंटेंसिटी होती है वो भी डायरेक्टली उसको रेडियोग्राफिक फिल्म की डेंसिटी को अफेक्ट करती है, ठीक है। सेम जो एक्सपोजर टाइम होता है वो भी वहाँ पे जो आपकी रेडियोग्राफिक एक्सरे फिल्म पे जो ब्लैकनिंग आ रही है उसको अफेक्ट करेगा। That means आप एक्सपोजर सेम तो कैसे भी रख सकते हो, कई बार हम क्या कर सकते हैं, इंटेंसिटी को बढ़ा के और एक्सपोजर टाइम, टाइम को डिक्रीज़ करके एक फिक्स एक्सपोजर सेट कर सकते हैं, या फिर टाइम को बढ़ा के और इंटेंसिटी को कम करके हम क्या करेंगे, एक्सपोजर फिक्स से सेट कर सकते हैं। यहाँ पे आपके एक्सपोजर तो फिक्स हो गए बट इंटेंसिटी और एक्सपोजर टाइम अलग-अलग हो गए, और अगर वो डिफरेंट होंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि जो फिल्म पे ब्लैकनिंग आएगी, जो डेंसिटी आएगी वो अलग होगी ही, ठीक है। तो इस वजह से आपका जो रेसिप्रोसिटी लॉ है वो यहाँ पे फेल होता है, और फेल होने के इस नियम को अपन क्या बोलते हैं, रेसिप्रोसिटी फेल्योर बोलते हैं, ठीक है। और रेसिप्रोसिटी लॉ के फेल्योर के बारे में हमें किसने बताया था, एक साइंटिस्ट थे जिसका नाम था एबने, ठीक है। अब हम बात करते हैं सेंसिटोमेट्री की, ठीक है। अब सेंसिटोमेट्री क्या है? सेंसिटोमेट्री एक ऐसी रेडियोग्राफिक साइंस है जिसके अंदर हम किसी भी फोटोग्राफिक मटेरियल की परफॉर्मेंस के बारे में इवेल्युएट करते हैं, डायग्नोस करते हैं, पता करते हैं, ठीक है। और इस फोटोग्राफिक साइंस को किसने बताया था? दो साइंटिस्ट थे जिनका नाम था हर्टर एंड ड्रिफिल्ड। इन दोनों ने इसके बारे में अच्छे से डिस्कस कर रखा है, ठीक है। That means कि सेंसिटोमेट्री के अंदर क्या किया जाता है या फिर इस टाइप की फोटोग्राफिक साइंस में किया क्या जाता है। इसमें कोई भी जो फोटोग्राफिक मटेरियल है जिसकी परफॉर्मेंस आपको इवेल्युएट करनी है, डायग्नोस करनी है, उसको हम क्या करते हैं, एक स्पेसिफिक सोर्स से सबसे पहले एक्सपोज करवाते हैं, ठीक है। एक्सपोज करवाने के बाद में उस पर जो डेंसिटी I, that means उस पर जो ब्लैकनिंग आई है उसको स्पेसिफाइड इंस्ट्रूमेंट्स के थ्रू मेजर किया जाता है, ठीक है, यानी उसको नापा जाता है। फिर जो आपने डेंसिटी आपको प्रोड्यूस हुई है, जो आपको प्रोवाइड कराई गई है, जो आपको वहाँ पे डेंसिटी मिली है, उस डेंसिटी की वैल्यूज़ को और जो आपने उसको एक्सपोजर दिया था उनकी वैल्यूज़ को, उनके बीच में एक ग्राफ प्लॉट किया जाता है, ठीक है। और इस ग्राफ को यहाँ पे नाम दिया जाता है कैरेक्टरिस्टिक कर्व, जो हम फिल्म के टॉपिक के अंदर भी पहले पढ़ चुके हैं। ये दो चीज़ों के बीच में कर्व होता है, एक ऑप्टिकल डेंसिटी और दूसरा एक्सपोजर की वैल्यूज़। यहाँ पे एक्सपोजर की जो वैल्यूज़ होती है उनका हम लॉग में लेते हैं, ठीक है। तो दैट मीन्स दो चीज़ें कौन कौन सी हुई, एक ऑप्टिकल डेंसिटी और दूसरा लॉग ऑफ द एक्सपोजर, ठीक है। इसके बीच में ये ग्राफ बनाया जाता है और ये ग्राफ किसने बनाया था सबसे पहले, हर्टर और ड्रिफेल्ड ने, ठीक है। इसलिए इस कर्व को कैरेक्टरिस्टिक कर्व के साथ साथ एच एंड डी कर्व भी कहते हैं। इस कर्व में तीन पार्ट होते हैं, ठीक है। एक शोल्डर होता है आपका, एक स्ट्रेट लाइन होती है और एक टो होती है। Shoulder higher exposure region, straight line medium exposure region and toe is the lower exposure region, ठीक है। जैसा कि हमने बात की कि सेंसिटोमेट्री के अंदर हमने क्या किया था, कोई भी फोटोग्राफिक मटेरियल था उसकी जो आपकी परफॉर्मेंस होती है उसके इवेल्युएशन, इवेल्युएशन किया था, उसको हमने इवेल्युएट किया था कि उसकी परफॉर्मेंस कैसी है। तो आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो इसी सेंसिटोमेट्री यानी इसी फोटोग्राफिक साइंस से रिलेटेड है। दो टॉपिक है हमारे, एक है सेंसिटोमीटर और एक है डेंसिटोमीटर, ठीक है। जैसा कि हमने अभी बात की थी थोड़ी देर पहले कि इस फोटोग्राफिक साइंस में हम क्या करते हैं, फोटोग्राफिक मटेरियल को एक स्पेसिफाइड सोर्स से एक्सपोज कराते हैं। तो वहाँ पे जो आपका सोर्स के रूप में काम में लिया जाता है उस डिवाइस को हम बोलते हैं सेंसिटोमीटर, ठीक है। उसके बाद में जैसे आप उस फोटोग्राफिक मटेरियल को एक्सपोज करा देते हो, एक्सपोज कराने के बाद में उस पर जो डेंसिटी प्रोड्यूस हुई यानी कि उस पर जो ब्लैकनिंग प्रोड्यूस हुई है उसकी आप वैल्यूज़ मेजर करते हो। तो उसकी वैल्यूज़ मेजर करने के लिए जो डिवाइस काम में आती है उसको हम बोलते हैं डेंसिटोमीटर, ठीक है। तो यानी कि सेंसिटोमेट्री या फिर फोटोग्राफिक साइंस जिसके अंदर दो ये डिवाइसेस काम में आती हैं, एक सेंसिटोमीटर और एक डेंसिटोमीटर। इनके फंक्शंस के बारे में, इनके कंपोनेंट्स के बारे में डिटेल में हम आज डिस्कस करेंगे, ठीक है। Now we will study about the first topic of this lecture which is known as sensitometer. That means आज हम सेंसिटोमीटर के बारे में अच्छे से डिस्कस करेंगे। ये मैंने आपको पहले भी बता दिया कि जो आपकी रेडियोग्राफिक साइंस थी या फिर फोटोग्राफिक साइंस थी, कौन सी, सेंसिटोमेट्री, इसके अंदर ये डिवाइस काम में ली जाती है, ठीक है। A sensitometer is a device that expose a film to a range of non comma constant light intensities having proper light wavelength sensitivity.
That means sensitometer एक ऐसी डिवाइस है जो एक फिल्म को एक्सपोज करती है। किससे? ऐसी लाइट से जिसकी इंटेंसिटी कैसी होती है, कांस्टेंट होती है और एक रेंज में होती है। रेंज का मतलब एक उसकी रेंज अपन फिक्स करके रखते हैं कि यहाँ से लेके यहाँ तक की जो इंटेंसिटीज़ होंगी उनकी रेडिएशन वो एमिट करेगा, ठीक है। या फिर उसकी जो वेवलेंथ है उनको हम प्रॉपर रखते हैं, रेंज में रखते हैं, फिक्स रखते हैं। मतलब ये हुआ कि सेंसिटोमीटर एक ऐसी डिवाइस है जो किसी भी फोटोग्राफिक मटेरियल को एक्सपोज करने के काम आती है, बट यहाँ पे जो आपका एक्सपोजर की जो इंटेंसिटी है वो एक रेंज में प्रोवाइड होती है, कांस्टेंट इंटेंसिटीज होती है उनकी, और जो वेवलेंथ होती है वो प्रॉपर आपको मिलती है, ठीक है। The light output of sensitometer must match the spectral sensitivity of the film. For example photographic film की अगर परफॉर्मेंस की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो जैसा कि हमने फोटोग्राफिक फिल्म यानी कि जो आपकी एक्सरे फिल्म है उसके बारे में डिस्कस किया था कि इसकी अलग-अलग प्रकार की इमल्शन की लेयर होती हैं, ठीक है। याद हो आपको तो ऑर्थोक्रोमेटिक, मोनोक्रोमेटिक और पेनक्रोमेटिक, जहाँ पे इमल्शन के लेयर अलग-अलग थे, ठीक है। जैसा कि आपको बताया था कि कौन-कौन सा इमल्शन वहाँ पे कौन-कौन सी लाइट से मैच करता है, तो वही बात हम यहाँ पे कर रहे हैं कि अगर हम जो भी फिल्म उसके अंदर एंटर करेंगे तो उसकी जो वेवलेंथ है, ठीक है, जिस लाइट इंटेंसिटी से वो एक्सपोज होती है उससे मैच करनी चाहिए। अदरवाइज़ क्या होगा, वो एक्सपोज ही नहीं होगी, और जब वो फिल्म एक्सपोज ही नहीं होगी तो आप उसकी परफॉर्मेंस को कैसे इवेलुएट करोगे? जब उसके ऊपर कोई डेंसिटी आएगी ही नहीं तो आप उसको मेजर कैसे करोगे, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि जो सेंसिटोमीटर से लाइट निकल रही है, the light output of the sensitometer must match, यानी कि जो लाइट सेंसिटोमीटर से निकल रही है the spectral sensitivity of the film, जो फिल्म की स्पेक्ट्रल सेंसिटिविटी है उससे मैच करनी चाहिए, ठीक है। For example a green light sensitometer is to be used with a green sensitivity film. That means ये हुआ कि अगर आपका सेंसिटोमीटर ऐसा है जो कैसी लाइट एमिट कर रहा है, ग्रीन लाइट एमिट कर रहा है, तो वहाँ पे आप फिल्म भी ऐसी ही यूज करोगे जो ग्रीन लाइट से सेंसिटिव हो। It is wrong to use blue emitting sensitometer with orthochromatic emulsion. That means यानी कि आपके पास सेंसिटोमीटर तो ऐसा है जो लाइट कैसे एमिट कर रहा है, ब्लू, और इमल्शन कौन सी, आपकी फिल्म कौन से इमल्शन की है, ऑर्थोक्रोमेटिक की। ऑर्थोक्रोमेटिक की जो होती है वो ग्रीन लाइट से क्या होती है, सेंसिटिव होती है। तो ऑब्वियस सी बात है अब वो यहाँ पे क्या होगी, ब्लू कलर की लाइट से आपकी सेंसिटिव नहीं होगी, और आप जो प्रोसेस कर रहे हो वो आपकी पूरी की पूरी क्या है, व्यर्थ है, कोई काम की नहीं है। तो इस वजह से आप जो भी फिल्म वहाँ पे चेक कर रहे हो, जिसके परफॉर्मेंस इवेलुएट कर रहे हो, उसकी स्पेक्ट्रल सेंसिटिविटी आपकी सेंसिटोमीटर की लाइट की वेवलेंथ से मैच करनी चाहिए। इसी के बारे में हम अच्छे से डिस्कस कर रहे हैं।
ऑर्थोक्रोमेटिक इमल्शन की अगर बात करें तो ये हमने फिल्म के अंदर अच्छे से पढ़ा था। तीन प्रकार के इमल्शन होते हैं, एक होता है ऑर्थोक्रोमेटिक, एक होता है पेनक्रोमेटिक और एक होता है मोनोक्रोमेटिक, ठीक है। सबसे पहले अगर अपन बात करें मोनोक्रोमेटिक तो वो क्या होता है, आपका ब्लू लाइट से सेंसिटिव होता है और उसके अलावा नॉन कलर जितनी भी लाइट्स होती हैं उनसे सेंसिटिव होता है। दूसरे की बात करें अपन ऑर्थोक्रोमेटिक की तो वो विजिबल स्पेक्ट्रम की ग्रीन लाइट और उससे ऊपर जितनी भी वेवलेंथ है उनसे सेंसिटिव होगा। और जो आपका लास्ट बचता है पेनक्रोमेटिक, वो क्या होगा, जो आपका टोटल पूरा विजिबल स्पेक्ट्रम है जिसके अंदर सात कलर्स आते हैं उन सातों कलर्स की लाइट्स को इंक्लूड करता है, that means उनसे सेंसिटिव होता है। इसके बारे में हम फिल्म के अंदर अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम आगे इसी सेंसिटोमीटर को आगे की तरफ कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। A typical sensitometer is shown in the diagram. एक नॉर्मल जो आपका टिपिकल सेंसिटोमीटर है उसको हमने डायग्राम में शो किया है। डायग्राम में आप देख सकते हो सेंसिटोमीटर में एक फिक्स्ड इंटेंसिटी का लाइट सोर्स लगा हुआ है नीचे की तरफ, ठीक है। फिर क्या है यहाँ पे कैलिब्रेट लाइट फिल्टर्स है, ठीक है, यानी कि कुछ फिल्टर्स लगे हुए हैं जिनमें से वो जो आपकी लाइट सोर्स में से जो लाइट एमिट होती है वो फिल्टर्स में से होती हुई फिर आपकी कहाँ तक जाती है, अनएक्सपोज्ड फिल्म तक जाती है, ठीक है। साइड में आपके क्या है, एक्सपोजर टाइमर है, ऊपर एक्सपोजर बटन है। एक्सपोजर टाइमर का क्या काम होता है, ऑटोमेटिक क्या करता है, ये एक्सपोजर को बंद करता है, ठीक है। यहाँ पे तो कुछ नहीं है, एक नॉर्मल आपका इंस्ट्रूमेंट है, मशीन है जिसके अंदर हम एक्सरे फिल्म को डालते हैं और वहाँ पे उसको हम एक्सपोज करते हैं यहाँ पे, ठीक है। It has a calibrated light filter which provide about 20 different light intensities to the exposed film. That means अभी हमने बात की कि आपका जो लाइट सोर्स लगा हुआ है उसके ऊपर यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, कैलिब्रेट लाइट फिल्टर, मतलब यहाँ पे फिल्टर्स लगे हुए हैं। अब इन फिल्टर का काम क्या है ये देखो, which provide about 20 different light intensities to expose the film, यानी कि फिल्म को एक्सपोज करने के लिए वो क्या कर रहे हैं, लाइट सोर्स की जो इंटेंसिटी है उसको 20 पार्ट्स के अंदर डिवाइड कर रहे हैं। That means जैसा हमने पहले सेंसिटोमीटर के स्टार्टिंग में डिस्कस किया था कि ये एक रेंज के अंदर लाइट एमिट करता है, तो रेंज का मतलब यहाँ पे आपकी क्या होगी, 20 डिफरेंट लाइट इंटेंसिटीज़। अब ये जो अलग-अलग जो आपकी लाइट की डेंसिटीज़ है इनमें एक वैल्यू होगी मिनिमम, एक होगी मैक्सिमम, बाकी की जो 18 वैल्यूज़ होंगी वो उनके बीच में होंगी। तो यहाँ पे आपको रेंज मिलती है एक मिनिमम से लेके मैक्सिमम तक। हर जो आपकी वैल्यूज़ है या फिर हर लाइट की जो इंटेंसिटी है उससे आपकी फिल्म क्या होगी, एक्सपोज होगी। That means कि आपकी जो फिल्म है वो यहाँ पे क्या हो रही है, एक ही टाइम में, एक ही बार में 20 अलग-अलग लाइट की इंटेंसिटीज से एक्सपोज हो रही है। फिर वहाँ पे क्या होगा, हम उसकी जो डेंसिटी है उनको मेज़र करेंगे तो हमें पता चलेगा कि कौन सी लाइट की इंटेंसिटी पे कितनी डेंसिटी आपको मिली है, ठीक है।
डायग्राम को एक बार दोबारा से अच्छे से देख लो। डायग्राम में कौन-कौन से कंपोनेंट्स होते हैं। एक्सपोजर बटन है आपका ऊपर ही ऊपर, एक्सपोजर बटन एक्सपोजर टाइमर से कनेक्टेड होता है, ठीक है। एक्सपोजर टाइमर आपका जो फिक्स्ड इंटेंसिटी लाइट सोर्स है उससे कनेक्टेड होता है। That means जो आपका लाइट सोर्स है उसकी इंटेंसिटी तो कैसी होती है, फिक्स होती है, लेकिन बाद में इनको डिवाइड कौन करता है अलग-अलग पार्ट्स के अंदर, ट्वेंटी डिफरेंट इंटेंसिटीज़ के अंदर लाइट फिल्टर्स, ठीक है। और इन दोनों के बीच में एक्सपोजर बटन की जो आपकी प्लेट है वो और जो लाइट फिल्टर्स है इनके बीच में आप क्या रखते हो, एन एक्सपोज्ड फिल्म को रखते हो, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि आपका जो सेंसिटोमीटर है उसकी वर्किंग क्या है, वो वर्क कैसे करता है, ठीक है। The given film is loaded in the sensitometer in the dark room. Dark room के अंदर ये प्रोसेस होती है। ऑब्वियस सी बात है, आपको पता है कि जो अनएक्सपोज्ड फिल्म है वो लाइट से सेंसिटिव है, तो हम उसको कहाँ पे प्रोसेस कराएंगे, डार्क रूम में ही प्रोसेस कराएंगे, ठीक है। तो डार्क रूम के अंदर हम सेंसिटोमीटर के अंदर आपको जो फिल्म है जिसकी आपको परफॉर्मेंस चेक करनी है उसको हम लोड कर देंगे, ठीक है। Now the film is expose to a range of light intensities that are matched to the wavelength sensitivity of the film. That means कि अब आपकी फिल्म एक रेंज आओगी आपके पास लाइट की इंटेंसिटीज़ की, उनसे वो क्या होगी, एक्सपोज होगी, ठीक है। और जो आपके पास लाइट की जो इंटेंसिटीज़ आ रही होंगी उनकी वेवलेंथ किससे मैच करनी चाहिए, आपकी फिल्म की सेंसिटिविटी की वेवलेंथ से, ठीक है। Then the film is developed in the processor which is to be tested, ठीक है। यानी कि अब हम क्या करेंगे, जैसे आपकी फिल्म है वो एक फिक्स रेंज से क्या हो गई है, एक्सपोज हो गई है, अब हम उसको क्या करेंगे, प्रोसेस कराएंगे, ठीक है। जैसे हम अपनी नॉर्मल एक्सरे फिल्म को प्रोसेस कराते हैं डार्क रूम के अंदर, वैसे ही इस फिल्म को भी हम वहाँ पे प्रोसेस कराएंगे ताकि आगे की जो इनकी वैल्यूज़ है उनको टेस्ट कर सके, उनको अपन मेजर कर सके, ठीक है। The final film have differing densities which is known as sensitometry strip. जैसा कि हमने बात किया कि सेंसिटोमीटर के अंदर एक रेंज में लाइट आती है, रेंज में हमने बात की कि ट्वेंटी डिफरेंट इंटेंसिटीज़ मिलेंगी, बीस अलग-अलग डेंसिटी मिलेंगी। तो ऑब्वियस सी बात है कि वहाँ पे आप जो की जो फिल्म होगी उस पे जो आपको डेंसिटी प्रोवाइड होगी वो भी बीस अलग-अलग होंगी, और वो जो बीस अलग-अलग डेंसिटी होती है वो मिलकर क्या बनाती हैं, एक स्ट्रिप बनाती हैं, ठीक है, कम से लेके ज़्यादा तक। एक ऐसी जगह होगी जहाँ पे सबसे कम डेंसिटी होगी और एक ऐसी जगह होगी जहाँ पे सबसे ज़्यादा डेंसिटी होगी, और बीच में क्या होगी, इंक्रीजिंग होगी, ठीक है। तो वो जो आपको मिलेगी जगह उसको हम बोलेंगे स्ट्रिप, और उसको अपन कौन सी स्ट्रिप बोलते हैं, सेंसिटोमेट्री स्ट्रिप बोलते हैं, ठीक है।
This strip is introduced into the densitometer and the corresponding density values are measured. अब हम क्या करते हैं कि वो जो सेंसिटोमेट्री स्ट्रिप है उसको हम अपनी जो दूसरी डिवाइस है डेंसिटोमीटर उसके अंदर लेके जाते हैं और फिर हर एक जो आपकी स्ट्रिप की जो हर एक पार्ट है जहाँ पे आपको अलग-अलग डेंसिटी मिली है उसकी वैल्यूज़ को हम, ठीक है, मेज़र करेंगे कोरस्पॉन्डिंग टू द एक्सपोजर, आपका जो एक्सपोजर था, ठीक है, कि यहाँ पे कोई भी अगर एक पार्ट अपन सिग्निफाई करते हैं उस पार्ट पे आपने कितना एक्सपोजर दिया था और वहाँ पे कितनी डेंसिटी मिली, इनको हम रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है, और फिर आगे की प्रोसेस को हम कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो ये तो बात हुई अपने सेंसिटोमीटर की। सेंसिटोमीटर की नॉर्मल सी बात है कि सेंसिटोमीटर एक ऐसी डिवाइस है जो एक रेंज के अंदर आपको लाइट की इंटेंसिटीज़ को प्रोवाइड कराती है किसी भी फोटोग्राफिक मटेरियल को एक्सपोज करने के लिए, ठीक है। और वो जो लाइट की इंटेंसिटी होती है वो आपकी एक्सरे फिल्म की स्पेक्ट्रल सेंसिटिविटी से मैच करती हैं, ठीक है। और अगर अपन बात करें कितनी प्रकार की डेंसिटी आपको यहाँ पे सॉरी इंटेंसिटी मिलती है, तो वो होती है यहाँ पे ट्वेंटी डिफरेंट अलग-अलग इंटेंसिटीज़, ठीक है। अब अपन बात करते हैं हमारी नेक्स्ट डिवाइस की, ठीक है, जो कि सेंसिटोमेट्री यानी कि फोटोग्राफिक साइंस के अंदर काम में आती है, ठीक है। डेंसिटोमीटर के बारे में हमने पहले भी बता दिया कि डेंसिटोमीटर क्या है, कि जैसे आपकी सेंसिटोमीटर में फिल्म गई, एक्सपोज होके आई, उस पर ट्वेंटी डिफरेंट डिफरेंट डेंसिटीज़ मिली आपको, जिसको आपने नाम दिया था सेंसिटोमेट्री स्ट्रिप, ठीक है। उनकी जो डेंसिटीज़ की जो वैल्यू है उनको मेज़र करने के जो काम में डिवाइस आती है उसको हम बोलते हैं densitometer. Now we will discuss in detail about densitometer, ठीक है। A densitometer is a device that measure the amount of incident light transmitted through the developed film, ठीक है। दैट मीन्स क्या हुआ आपका कि डेंसिटोमीटर एक ऐसी डिवाइस है जो आपकी डेवलप्ड फिल्म है उस पर कितनी लाइट गिरी थी और कितनी उसमें से ट्रांसमिट हुई, इन सब की वैल्यूज़ को वो मेजर करती है। ऑब्वियस सी बात है, अगर सिंपल सी बात हम करें तो उसकी जो डेंसिटी होती है उसको वो मेजर करती है, ठीक है। If I O is the incident light and I T is the transmitted light then the optical density is given by, इसके बारे में हमने पहले भी डिस्कस किया था, ठीक है, ऑप्टिकल डेंसिटी के अंदर कि अगर आई ओ आपकी क्या होती है इंसिडेंट लाइट है और I T यहाँ पे क्या है ट्रांसमिटेड लाइट है, तो ऑप्टिकल डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होगा, O D is equal to log की base ten I O upon I T, ठीक है। इसके बारे में हमने फिल्म का वाला जो अपना टॉपिक था उसके अंदर अच्छे से डिस्कस किया था। It is mainly used to read the relative density of the various steps on the sensitometry strip. इसका मेनली क्या काम होता है कि आपकी जो सेंसिटोमेट्री स्ट्रिप है उसके आपको अलग-अलग जो डेंसिटीज प्रोवाइड हो रही हैं उनको मेज़र करना, ठीक है, किसके अकॉर्डिंग, जो आपका एक्सपोजर है, ठीक है।
With the optical density and the log of the exposure values, characteristic curve can be plotted by the hand. जैसा कि हमने ये बात सेंसिटोमेट्री में भी कर ली थी कि वहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, ये ऐसी फोटोग्राफिक साइंस है जहाँ पे हम पहले क्या करेंगे, एक फिक्स्ड लाइट इंटेंसिटी से फोटोग्राफिक फिल्म को एक्सपोज कराते हैं और फिर उस डेंसिटी की वैल्यूज़ को हम मेजर करते हैं और फिर एक ग्राफ प्लॉट करते हैं। तो यहाँ पे भी हम वहाँ तक पहुँच चुके हैं अब, ठीक है। सेंसिटोमीटर जो डिवाइस थी उससे हमने एक फिक्स इंटेंसिटी से एक्सपोज कराया फिल्म को। फिर हमने क्या किया, डेंसिटोमीटर लिया। डेंसिटोमीटर से हमने क्या किया, वो जो डेंसिटो डेंसिटीज़ मिली थी आपको, ठीक है, सेंसिटोमेट्री स्ट्रिप पे, उनको हमने मेज़र किया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, जो ऑप्टिकल डेंसिटी आपको मिली है वो और जो आपने एक्सपोजर किया उसका लॉग लेके उन दोनों वैल्यूज़ के बीच में हम एक ग्राफ प्लॉट करेंगे जिसको हम बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक कर्व, ठीक है। Modern densitometers are linked with computer which can automatically read density and print the characteristic curve for the film. जैसे कि ये बात की है अभी हमने पहले जो पुराने डेंसिटोमीटर थे वहाँ पे हमको क्या करना होता था, by hand characteristic curve plot करना होता था। लेकिन अब जो मॉडर्न जो डेंसिटोमीटर्स आ रहे हैं उनका एडवांटेज है कि हम उनको क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली कंप्यूटर से लिंक कर सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं, और वो क्या करेंगे, ऑटोमेटिकली क्या करेंगे कि आपका जो एक्सपोजर का लॉग है वो और ऑप्टिकल डेंसिटी के बीच में ऑटोमेटिकली एक आपको कर्व प्लॉट करके देगा जिसको हम बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक कर्व और एच एन डी कर्व। इसको एच एन डी कर्व इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसको फर्स्टली हर्टर और ड्रिफेल्ड ने डेराइव्ड किया था, ठीक है। जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हो, एक डेंसिटोमीटर का डायग्राम बनाया गया है। यहाँ पे क्या आपका एक फोटो सेल है, ठीक है, पावर सप्लाई इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है, नीचे आपका लाइट सोर्स है कैलिब्रेटेड, ठीक है, और सेंसिटोमेट्री स्ट्रिप रखी है हमने यहाँ पे। ये क्या करेगा, जो सेंसिटोमेट्री स्ट्रिप है, ये जो फोटो सेल है, ठीक है, अब यहाँ पे क्या होगा कि जो आपका लाइट सोर्स है यहाँ पे, ठीक है, लाइट सोर्स क्या करता है, लाइट को एमिट करेगा। वो लाइट क्या होगी आपकी सेंसिटोमेट्री स्ट्रिप के अंदर से पास होती हुई कहाँ तक पहुँचेगी, फोटो सेल तक पहुँचेगी, ठीक है। अब ऑब्वियस सी बात है कि जहाँ पे डेंसिटी अलग-अलग है तो क्या होगा, हर जगह अलग-अलग लाइट की इंटेंसिटी फोटो सेल तक पहुँचेगी। फोटो सेल उसको क्या करेगा, दोबारा से रीड करेगा और आपको एक वैल्यू प्रोवाइड कराएगा जिसके अकॉर्डिंग हम डेंसिटी की वैल्यूज़ निकालेंगे कि उस पार्ट पे, उस सेंसिटोमेट्री स्ट्रिप पे कितनी डेंसिटी थी, ठीक है। इस प्रकार से आपका डेंसिटोमीटर फिल्म के ऊपर या फिर सेंसिटोमेट्री स्ट्रिप के ऊपर डेंसिटी की वैल्यूज़ को मेजर करता है, ठीक है।
जैसा कि हम देख सकते हैं एक टिपिकल डेंसिटोमीटर कैसा होता है, ठीक है। तो फाइनली हमने हमारा टॉपिक IMAGE QUALITY यहाँ पे कंप्लीट कर लिया। IMAGE QUALITY के अंदर हमने IMAGE QUALITY के इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ा, इनके कुछ फैक्टर्स के बारे में पढ़ा, जैसा कि कॉन्ट्रास्ट था, रेजोल्यूशन था, शार्पनेस थी। वो जो कुछ फैक्टर थे वो नॉर्मल थे, जैसा कि आप, आप अपनी कोई भी पिक या फिर इमेज को एडिट करते हो तो उसमें भी उनको काम में लेते हो। वही कुछ कॉन्ट्रास्ट थे, वही कुछ शार्पनेस जैसे ब्लर जैसे कुछ फैक्टर्स थे वो जो आप नॉर्मल अपने फ़ोन में भी काम में लेते हो, ठीक है। तो उन्हीं के बारे में हमने डिटेल में डिस्कस किया। Then हमने रेसिप्रोसिटी लॉ के बारे में डिस्कस किया था, रेसिप्रोसिटी फेल्योर के बारे में डिस्कस किया। फिर हमने एक फोटोग्राफिक साइंस के बारे में डिटेल में डिस्कस किया जिसका नाम था सेंसिटोमेट्री, ठीक है। सेंसिटोमेट्री के अंदर हमने दो डिवाइस काम में ली, एक थी आपकी सेंसिटोमीटर और दूसरी थी यहाँ पे डेंसिटोमीटर, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल वही दोबारा से हम एक बार रिवीजन कर लेते हैं इसका कि सेंसिटोमीटर क्या होता है या फिर सेंसिटोमेट्री क्या होता है। सेंसिटोमेट्री एक ऐसी फोटोग्राफिक साइंस है जिसके अंदर हम किसी भी फोटोग्राफिक मटेरियल जिसका हम की परफॉर्म जिसकी परफॉर्मेंस का इवेल्युएशन करना है, ठीक है। तो हम वहाँ पे क्या करते हैं, उस फोटोग्राफिक मटेरियल की परफॉर्मेंस को इवेलुएट करते हैं। तो वहाँ पे दो डिवाइसेस काम में ली जाती हैं, एक सेंसिटोमीटर होती है, एक डेंसिटोमीटर होती है। सेंसिटोमीटर का क्या काम होता है, एक फिक्स्ड लाइट सोर्स प्रोवाइड करना उस फोटोग्राफिक मटेरियल को एक्सपोज करने के लिए, ठीक है। और दूसरी डिवाइस आती है यहाँ पे आपका डेंसिटोमीटर। डेंसिटोमीटर क्या करता है, जैसे आपका फोटोग्राफिक मटेरियल सेंसिटोमीटर में से एक्सपोज होके आता है तो उस पर जो अलग-अलग डेंसिटीज़ प्रोड्यूस हुई हैं उन सब डेंसिटीज़ को मेज़र करना, ठीक है, एक रिकॉर्ड प्रोवाइड करना। Then हम क्या करते हैं, इस साइंस के अंदर जो आपकी फोटोग्राफिक साइंस है या फिर सेंसिटोमेट्री है, इसमें हम क्या करते हैं, आपके पास दो वैल्यूज़ है, एक एक्सपोजर है जिसके अकॉर्डिंग आपने फिल्म को एक्सपोज किया था, ठीक है, और दूसरा उस पर जो डेंसिटीज़ आई थी उनकी वैल्यूज़ है। इनके बीच में हम एक कर्व प्लॉट करते हैं जिसको नाम दिया जाता है कैरेक्टरिस्टिक कर्व या फिर एच एंड डी कर्व। पहले ये कर्व हैंड से प्लॉट किया जाता था, आजकल या फिर जो मॉडर्न जो डेंसिटोमीटर्स आ रहे हैं उनके अंदर क्या किया जाता है, डेंसिटोमीटर को ही कंप्यूटर से डायरेक्टली लिंक किया जाता है और वो कंप्यूटर ऑटोमेटिकली क्या करता है, कैरेक्टरिस्टिक कर्व को प्लॉट कर देता है, ठीक है। Okay, thank you. Next lecture में हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे डार्क रूम का, ठीक है।